स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से आमीन। पवित्र आत्मा मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द आपके शब्द कर, आमीन। स्वर्ग पिता, मैं आपके प्यारे पुत्र यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द आपके पवित्र आत्मा का कर, आमीन। पवित्र आत्मा जो लोग सुनकर आगे दूसरों को भेजते, वायरल करते हैं, वापस यूट्यूब पर चढ़ाते हैं, उनको सबको रोज करने के लिए बल दे, कृपा दे और सब बीमारियां लोगों की टिक कर, कोविड बीमारी से बचा कर रख ये लोगों को और सब कामाएं लोगों का चंगा करके दे, आमीन। आज तारीख है पाँच अप्रैल दो हज़ार इक्कीस। मैं मानता हूँ परमेश्वर के जैसा कि जो लोगों ने पहले से ये प्रार्थना आ, सुन लिया है वो लोग पवित्र बन चुके और यीशु मसीह का कार्य कर रहे हैं, आमीन। माती बारह आठ, मनुष्य का पुत्र तो साबात के दिन का भी प्रभु है। तो यीशु मसीह हमको इधर बोल रहा कि हम कैथोलिक जब भी पवित्र बनते हैं तभी हमको हर चंगाई मिलती है। और अगर आप पहली बार इस प्रचार में आया है, आपको ये चैनल पर पहली बार मौका मिला है आने को, तो ये आपको मौका पवित्र कैथोलिक बनने को मिला है। और जब भी आप ये प्रचार सुनता है तभी आपको पवित्र आत्मा सब बुराइयां आपकी आपकी आंखों के सामने लाएगा और आप, आपकी आंखों में मन में डालेगा कि तुम जो ये कर रहा है ये शैतान का है, सब छोड़कर पवित्र कैथोलिक बन जा। तो वीडियो खत्म होने के बाद जल्द से जल्द पवित्र कैथोलिक बनने के लिए डिस्क्रिप्शन में जा और पाँच दस मिनट में आप पवित्र कैथोलिक बन जाएगा। स्वागत आपको और आपका परिवार को यीशु, यीशु मसीह के नाम से। तो मनुष्य का पुत्र सबात के दिन का भी प्रभु है। हमको कोई भी दिन हो जाए, कोई भी घड़ी हो जाए, कोई भी जगह हो जाए, अगर नौकरी का जगह है, घर पर है या गांव में है, कोई भी जगह हो जाए, हमको कुछ भी मुश्किल नहीं है। क्योंकि इधर यीशु मसीह फारिसियों को बोल रहा, ये जूइश लोगों को बोल रहा कि मनुष्य का पुत्र तो साबात के दिन का भी प्रभु है। यीशु मसीह एक सेकंड में आपको टिक कर देगा। ऐसा यीशु मसीह वो लोगों को समझा रहा है। बाइबल पर भी लिखा हुआ है, जाके गूगल में देख ले। हमारा मौत और हमारी जिंदगी मेरे मुंह में है, मैं जो बोलेगा वो हो जाएगा। मेरी बात के ऊपर मेरी जिंदगी ठहराई गई हुई है, ऐसा यीशु मसीह हमको बोल रहा। मेरा मौत भी मेरे मुंह पे है। कोई भी इंसान बोलेगा मेरा तबीयत ठीक नहीं है, आ, मेरे को अच्छा नहीं लग रहा है, मैं अभी बुढ़ा हो गया है, तो इंसान का मौत नज़दीक है। उनको बीमारी लगेगी, आ, उनको कोलेस्ट्रॉल हो जाएगा, उनको डायबिटिक हो जाएगा, आगे बूढ़े हैं तो उनको मौत आ जाएंगी। तो हमको मुंह से गलत चीज़ बोलने का नहीं है। और एक कब आप मुंह पर काबू ला सकेगा, जब भी आप पवित्र कैथोलिक बनेगा तभी। तो सबसे पहला आपको करना पड़ेगा, पवित्र कैथोलिक बनना पड़ेगा। बाद में आपके मुंह पर काबू लाने के लिए आपको पवित्र आत्मा आपको मदद करेगा। हर शब्द हम लोग काबू लाना मांगता है। हमारी जो चिढ़ है और जो नाराजगी है, जो गालियां देने का आदत है, उस पर काबू सिर्फ पवित्र आत्मा लाएगा। और जब भी, भी आप आग के बाहर जाते हैं, गर्म हो जाते हैं, तभी आपको मालूम पड़ जाएगा कि आप पवित्र आत्मा की कृपा से बाहर जा रहा है। तो वही समय आपको उधर बंद होने का नहीं तो परमेश्वर को बोलने का कि स्वर्ग पिता को बोलने का मेरी गलती हो गई, मैं आइंदा ऐसा नहीं करेगा, जो भी मैंने बो, बोला वो गलत है। तो उधर से आइंदा वो हरकतें, वो बुरी चीज़ें मुंह से निकालने का नहीं। कुछ भी हो जाए, कितना भी बड़ा समस्या हो जाए, ये दुनिया हमारा नहीं है। इस दुनिया में हम लोग सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा 120 साल जिएंगे, वो भी अगर मैं पवित्र बनकर हमेशा के लिए पवित्र रहकर ये प्रचार करेगा, सबको चंगाई दे देगा, तभी की हमको ये लंबा जीवन हमको इस दुनिया में मिलेगा। और ये जीवन में हमको किसी को डांट के, किसी को गालियां देके, आ, किसी के ऊपर दबाव डाल के हमको जीने का जरूरत नहीं है, क्योंकि हमारा इधर हमेशा के लिए हमारा इधर घर नहीं है। हमारा हमेशा का घर है स्वर्ग, पवित्र कैथोलिक का। नहीं तो नब्बे, ninety nine point ninety nine percent लोगों का नरक। तो इसीलिए हमको कैथोलिक को ये सब ninety nine point ninety nine percent लोगों को हमको बचाने का है। वो जो यीशु मसीह का जो परमेश्वर का जैसा जो सोच था कि सब हर इंसान को मैं बचाएगा, इसीलिए पर स्वर्ग हम हमारा यीशु मसीह को भेजा है। तो वो सोच स्वर्ग पिता का शांति करने के लिए, पहुंचाने के लिए, कर डालने के लिए हमको हर कैथोलिक को पवित्र कैथोलिक बनना पड़ेगा। नौ, वहां से चलकर वह उनकी सभा के घर में आया और देखो एक मनुष्य था जिसका हाथ सूखा हुआ था और उन्होंने उस पर दोष लगाने के लिए उससे पूछा कि क्या साबात के दिन चंगा करना उचित है? उसने उनसे कहा, तुम में ऐसा कौन है जिसकी एक ही बेड़े बेड़ हो और वह साबात के दिन गड्ढे में गिर गए तो वह उसे पकड़कर ना निकलाए? भला मनुष्य का मूल्य भेड़ से कितना बढ़ कर है? इसलिए साबात के दिन भलाई करना उचित है। तब यीशु मसीह ने उस मनुष्य से कहा, अपना हाथ बढ़ा। तो हमको इधर यीशु मसीह क्या समझा रहा है, क्या दिखा रहा है? एक घटना से हमको यीशु मसीह क्या दिखा रहा है कि तुम कि तुम जब भी पवित्र बनेगा तभी कभी भी पीछे नहीं हटने का, वापस से पलटी नहीं मारने का, वापस से बुराई में ना जाने का, क्योंकि हर दिन हर जगह हम लोग अच्छाई करते जाने का यीशु मसीह का जैसा।
तो यीशु मसीह ने ये लोगों को, जो फारसी हुए यहूदी लोगों को पूछा कि साबात के दिन किसी को चंगाई दे सकते क्या? यीशु मसीह को पूछा ये लोगों ने, फारिसियों लोगों ने, ये लोगों ने यीशु मसीह को पूछा कि क्या साबात के दिन चंगा करना उचित है? क्योंकि कुछ गलत बोलेगा यीशु मसीह तो उसको पकड़ने का ये लोगों का इरादा है करके भी लिखा है इसमें दस में। तो ग्यारह और बारह में यीशु मसीह ने क्या बोला कि अगर किसी का भी बेड है तो खड्डे में गिरेगा तो निकालेंगे, साबात के दिन को भी निकालेंगे, उसको उधर मरने को नहीं छोड़ेंगे। तो यीशु मसीह बोल रहा कि हमको अच्छाई कोई दिन भी करने का जरूरी है। अच्छाई करने का ही यीशु मसीह का कार्य है। परमेश्वर बोले तो प्रेम कहलाता है, प्यार कहलाता है। तो हर घड़ी हमको प्यार में ही चलने का है, बोले तो अच्छाई करते ही हमको चलने का है। ऐसा करके यीशु मसीह ने बारह में बोला, अपना हाथ बढ़ा, साबात के दिन भलाई करना उचित है। तो हमको ये नहीं बोलने का कि मेरा छुट्टी है, मैं आज परमेश्वर का कुछ नहीं करेगा, सिर्फ चर्च में एक घंटा जाएगा, चर्च सर्विस खत्म करेगा, फिर मैं एक आज़ाद इंसान हो गया, मेरे को आज किसी का भी सोचने का नहीं, घर वालों का भी सोचने का नहीं, पकाने का भी सोचने का नहीं, खाना, सिर्फ एक आराम दिन मेरे को आज निकालने का है, क्योंकि आज रविवार है, आज मेरा साबात है।
तो यीशु मसीह ने हमको इधर बोला कि भलाई करना उचित है। साबात हो जाए और कोई भी दिन हो जाए, हमको भलाई करने का ही है। किसी का भलाई होएगा उसमें ही परमेश्वर को अच्छा लगता है। एक इंसान पवित्र कैथोलिक बनेगा, उसके जीवन में भलाई हुआ हुआ देख, देखने के बाद उसका पूरा परिवार भी पवित्र कैथोलिक बन जाएगा, वो इंसान की भलाई हुआ करके देखने के बाद। तो इतना आ, इधर आ, बड़ा आ, एक धूमधाम से आ, स्वर्ग में आ, इतना एक अच्छाई बनाएंगे ये लोग। स्वर्ग में जो लोग भी इतने जो लोग घर वाले लोग जो इंसान को चंगा हुआ वो सब लोग पवित्र बन जाएंगे और वो सब लोगों का नाम ये स्वर्ग का जीवन का किताब में लिखा जाएगा। तो हमको ये करने का जरूरी है करके हमको यीशु मसीह इधर बोल रहा। तो हम पवित्र कैथोलिक को दूसरों का बुराई करने का कभी नहीं हमारे मन में भी आएगा, क्योंकि शैतान तो हमसे दूर भाग चुका है और शैतान को हम कभी भी टाल देंगे। शैतान नजदीक में नहीं आएगा। लिखा है बहुत जगह पे लिखा है, शैतान का नाम डाल के देख ले, तीफ करके डाले, धोखेबाज करके डाले, चोर करके डाले, ये सब नामा डाल के गूगल पे मार के देख ले बाइबल वर्स कौन सा शब्द में लिखा हुआ है। तो सबसे पहला हर कैथोलिक को पवित्र कैथोलिक बनना पड़ेगा। तो आपका नाम स्वर्ग का जीवन का बुक में लिखा जाएगा, बोले तो आप स्वर्ग में जाएगा। आपको पवित्र आत्मा आपका रास्ते में लंबा जीवन में जब आप सफर कर रहे हैं पवित्र कैथोलिक बनकर, पवित्र आत्मा आपका बल हो जाएगा। आपके शब्द पवित्र आत्मा के शब्द होंगे। लिखेला हुआ है बहुत जगह पे, गूगल पर देख ले मार के कि मैं आपके मुंह में शब्द डालेगा। कुछ बोलने का है, आपको सोचने का जरूरत नहीं है, डरने का जरूरत नहीं है।
मैं आपके मुंह में पवित्र आत्मा खुद हमारे मुंह में शब्द डालेंगे, बातें डालेंगे। कोई भी इंसान कोई भी समस्या जब आएगी तभी हर काम पवित्र आत्मा हमारे तरफ से कर लेगा। हमारा काम है सिर्फ पवित्र कैथोलिक बनने का और पढ़ाई करते जाने का, दूसरों को समझाते जाने का, दूसरों को चंगाई देते जाने का। ये भी सब पवित्र आत्मा ही कर रहा है, लेकिन ये आम रखना मांगता है, ये करना ही मांगता है, करते रहना मांगता है, ये बंद नहीं करने का। ऐसा नहीं कि तुम बोले कि तुम बोले मैं पवित्र बन गया, अभी मैं आराम का जिंदगी मेरे को मिलेगा, सब जगह से मेरे तरतीब हो जाएगी। नहीं, कभी नहीं होएगा। जितना आप इसमें डालता है, जितना बीज आप पेड़ जमीन पर डालता है, उसका सफल आपको मिलता है। ये छे स्वर्ग का राज। स्वर्ग का राज इस तरफ से, बीज की तरफ से चलता है। लिखा है बाइबल का वर्सेस में लिखा है, जाके देख लो कौन सा उत्तर है, टाइप करके देख लो, मिल जाएगा आसान से। इसको बोलते बाइबल सीखने का, बाइबल पढ़ने का, Bible study इसको बोलते हैं। इससे आ, आपको मदद मिलती है। पवित्र आत्मा आपको ये बाइबल का शब्दों से आपको मदद करता है। तो ये शब्द बोलेगा तो शैतान भाग जाता है। तो जब भी ये शब्द आपके दिल में बसे हुए हैं तो ये पवित्र आत्मा शब्द इस्तेमाल करेगा आपके जीवन से, आपके दिल से। जो शब्द आपके दिल में बसे हुए हैं, जो बार बार आपने वीडियो देखा है, पूरी दिन रात चौबीस घंटा वीडियो देखा है, वो लिखेला हुआ है और लिखकर आप वापस सेम ही जैसा है वैसा ही आप कर लो, मेरे को कुछ मुश्किल नहीं है, वैसा ही सेम सेम आपका वीडियो लेके आपका मुंह से ये प्रचार करो पवित्र कैथोलिक बनने के बाद, तभी की आपको सब तरफ से चंगाई मिलेगी। ये तरीका है। जैसा गाड़ी एक बनाते हैं उसका कैटलॉग आता है, वॉशिंग मशीन लाते हैं उसका भी कैटलॉग आता है, तो उसके हिसाब से चलाने का। तो स्वर्ग का राज ये हिसाब से चलता है करके बाइबल पे लिखेला हुआ है। तो ये लोगों को बराबर से मालूम था, ये फारिसियों ये यहूदियों को बराबर से मालूम था कि यीशु मसीह सबको चंगाई देता है। ये पहला नहीं होता था जब यीशु मसीह ने कार्य शुरू किया, सिर्फ साढ़े तीन साल यीशु मसीह ने खुद ने किया।
और तभी सब लोगों को, पूरा इज़राइल, पूरा लोगों को मालूम पड़ गया कि यीशु मसीह कोई कुछ भी, कोई भी बीमारी ठीक करता है। अभी साइंस इतना बढ़ गया, मोबाइल आ गया, वाईफाई आ गया, लोग इतना उधर दूसरे प्लेनेटों में जाने लगा, फिर भी लोगों से बीमारियां ठीक नहीं हो रही है। सिर्फ दवाई देकर दबा के रखते हैं, नहीं तो ऑपरेशन कर, कर कर बदन का टुकड़ा काट कर फेंक देते हैं। अगर सेप्सिस हो, होने का चांस है तो पूरा हिस्सा काट के फेंक देते हैं। इधर यूके में ये सेप्सिस करके एक बीमारी है, बहुत खतरनाक है। ये बीमारी जिसको लगती है उसका पूरा बदन का हिस्सा ही काट के, अगर अगर हाथ को लग गया पूरा हाथ काट के फेंकते हैं, पैर को लग गया पूरा पैर को पैर काट के फेंकते हैं। इधर साइंस के पास भी कुछ भी इलाज नहीं है। सिर्फ डायबिटिक होएगा तो टैबलेट देते हैं, कोलेस्ट्रॉल सब टैबलेट देके दबा के रखते हैं, पागल होएगा तो शॉक मारते हैं। तो सिर्फ यीशु मसीह कर सकता, सिर्फ पवित्र कैथोलिक ही ये कर सकता, जब भी कैथोलिक पवित्र बनेगा तभी। तो सबको मालूम था कि यीशु मसीह हर बीमारी ठीक करता है। इसलिए ये फारिसियों ने बोला यीशु मसीह को कि दस में अभी जो मैंने पहला पढ़ा था कि क्या साबात के दिन चंगा करना उचित है? ये इंसान को पहला देख लिया कि जिसका हाथ सूखा हुआ था, बोले तो सिर्फ हड्डी लटकती होती थी शायद। मैंने एक बार ऐसा देखा होएगा कि पूरा हाथ नहीं रहता, एक हड्डी की जैसी रहती है, बड़ा हड्डी वही शायद रहेगी और ये कात मसाला वगैरह शायद नहीं रहेगा, सिर्फ सूखा हुआ पड़ेगा पूरा। बोले तो हाथ चलता नहीं होएगा, आ, कुछ भी ताकत उंगलियां वगैरह चलती नहीं होएंगी। तो लिखेला हुआ है ऐसा करके। तो ये इंसान को भी प्रभु यीशु मसीह ठीक करेगा करके लोगों को पूरा मालूम था। तो इसलिए इसको फंसाने के लिए बोला है लोगों ने। कोई भी बीमारी हो जाए, अगर आपके बच्चे भी पैदा होने के टाइम उनको भी समस्या है, बेकार भी ये पैदा हो गए, शायद टांगे सही नहीं है, दिमाग सही नहीं है, कुछ भी मसला हो जाए, हर मसले का हाल है, हर बीमारी की चंगाई है पवित्र कैथोलिक के पास। और वो चंगाई देता है स्वर्ग पिता यीशु मसीह की तरफ से और पवित्र आत्मा की मदद से। तो ये तरीका है चंगाई पाने के लिए और अच्छाई पाने के लिए, नौकरी पाने के लिए, कुछ भी पाने के लिए, पैसा पाने के लिए और आपका लोन माफ करने के लिए, कुछ भी हो जाए। तो हमको ये मालूम भी है, अभी कैथोलिक हम जन्म से कैथोलिक है, हमको मालूम है कि कोई भी बीमारी चंगी होती है, लेकिन हम कैथोलिक लोग क्या करते हैं, जो पैसा हमने ज़िंदगी भर कमाया है वो हॉस्पिटलों के ऊपर, डॉक्टर के ऊपर लगाते हैं। अभी इंडिया में देखो, गोवा में भी यही चाल चल रही है कि कोई औरत प्रेग्नेंट हो गया तो उसको बोलते हैं कि तुम्हारी सिजेरियन डिलीवरी होएगी। ये लोग धंधा करते हैं, ये लोग लोगों की सेवा करने के लिए शपथ लेते हैं, वो बाद में ये लोग धंधे धंधा करने को, लोगों को फंसाने को ये लोग निकल पड़े हुए हैं। मैटरनिटी हॉस्पिटल में जाके देख ले, ये लोग प्राइवेट हॉस्पिटल बोलते हैं कि तुम्हारा सिजेरियन होने वाली है। ये लोग पैसा हड़पने के लिए दिन भर दिन पर भी ये खुली आम पे भी ये लोग चोर चोरी कर रहे हैं। डॉक्टर लोग खुली आम चोरी कर रहे हैं लोगों के आंखों के सामने, और लोगों के बदन पर, लोगों के जीवन पे के ऊपर ये लोग खेलते हैं। मैटरनिटी डॉक्टर ये ज़्यादा करते हैं, देख लो हॉस्पिटल, मैटरनिटी हॉस्पिटल है, उधर ज़्यादा से ज़्यादा लोग ऐसा चोर लोग जो है, डॉक्टर लोग चोर जो है, वो ऐसे ऐसी कामा करते हैं। मैटर ये डिलीवरी सिजेरियन में करते हैं। अगर आप पवित्र कैथोलिक रहेगा तो आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में भी जाके नॉर्मल डिलीवरी बिना डिलीवरी पेन हो जाएगा। कोई भी पवित्र कैथोलिक बनी हुई औरत है, उसको एक भी डिलीवरी का दुख महसूस नहीं होगा। जो डिलीवरी पेन बोलते हैं अंग्रेजी में, वो वो औरत को कभी नहीं आएगी।
क्योंकि ये जो डिलीवरी के टाइम जो मुश्किल होती है वो सिर्फ बुरे लोगों के लिए होती है। बोले तो जब ये आदम ईव ने जो फल खाया था उसके बाद से ये दुख, ये आ, मुश्किलें, ये पेन सिर्फ उसके बाद चालू हुई है, पहले नहीं थी ये। अगर ये लोग फल नहीं खाते थे दुनिया में कुछ बुरा नहीं आता था, ये दुख भी औरतों को डिलीवरी का नहीं होता था। इसलिए जब यीशु मसीह ने दुनिया पर आकर सब कुछ उसके ऊपर ले लिया तो तभी ये सब बंद हो गया। सब श्राप, दुख, बुराई यीशु ने उसके ऊपर ले लिया और इंसान को आज़ाद कर दिया। औरतों को ये डिलीवरी के टाइम जो आती है, दुख आता है, दुख दुख आती है, वो बंद कर दिया। और ये कब हो जाएगा? जब भी आप पवित्र कैथोलिक बनेगा तभी इससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। बहुत औरतें ये दुख, ये मुश्किल होता करके डिलीवरी का ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है, ज़्यादा समय जाता है, किसी को किसी का फिर से डिलीवरी आगे डालते हैं क्योंकि इसका अभी वक्त नहीं हुआ, बंद करते हैं, कल रखते हैं। तो ऐसा करके औरतों को काफ़ी मुश्किल होता है क्योंकि ये औरतें पवित्र कैथोलिक नहीं है। तो पवित्र कैथोलिक को पवित्र कैथोलिक रहेगा। मैं बहुत औरतों को जानता है, कुछ भी पेन नहीं आया, कुछ भी दुख, कुछ भी मसला डिलीवरी का हुआ ही नहीं, क्योंकि ये लोग पवित्र कैथोलिक बन गए। और पवित्र कैथोलिक जो बनता है उसके ऊपर कुछ श्राप, कुछ बुरा इंसान को नहीं होता। तो हमको किसी से भी बचने का है, कुछ भी चंगाई हमको चाहिए तो हमको और दूसरा उपाय नहीं है, सिर्फ पवित्र कैथोलिक ही जो बनना पड़ेगा सबको। और जब भी कैथोलिक ये सुनकर, ये पवित्र आत्मा का ये प्रचार सुनकर जब एक कैथोलिक पवित्र बनते हैं, उससे हमको और हर इंसान को फायदा है, क्योंकि उनका जीवन भी सुखी हो जाएगा, कुछ मुश्किलें नहीं आएगी, किसी को दुख नहीं सहना पड़ेगा, सब कुछ चंगाई हो जाएगा। तो सबको इसमें फायदा है। मेरे को भी सौ गुना फायदा है जो मैं अभी प्रचार करता है, उससे मैं सौ गुना मेरे को फायदा है। मैं पगार का दस परसेंट जो ये प्रचार करने का इसमें डालता हूँ, उसमें भी मेरे को सौ गुना से फायदा है। तो ये है बीज।
जब भी आप पवित्र कैथोलिक बनकर ये बीज डालता जाएगा, जो भी मेरे पास है, जो भी मैं कर सकता है, जितना मैं भी, जितना मैं अच्छाई दूसरों को दे सकता है, जितना को, जितनों को नौकरियां, आ, मैं पा सकता है, जितना मैं अच्छा करता है उससे मेरे को, अ, सौ गुना मेरे को उसमें फ़ायदा है। और जो इंसान को नौकरी मिलता है, चंगाई मिलती है, अ, प्रचार फैल जाता है, अ, उनको भी उनकी, अ, ज़िंदगी में पवित्र कैथोलिक बनने का भी मौका वो लोगों को मिलता है और इससे, अ, परमेश्वर को खुशी हो जाती है। और हम कितना भी नाचेगा, कितना भी तालियां बजाएगा, अ, कितना भी हम मीटिंगों में जाएगा, जोर से चिल्लाएगा, जोर से गाना गाएंगे, अ, इससे, अ, कुछ भी, अ, परमेश्वर को, अ, खुशी नहीं होती। परमेश्वर ने बोला, ऊपर बोला, लिखा हुआ है कि मेरे को दाना वाना कुछ नहीं चाहिए, मेरे को सिर्फ आपकी पवित्रता चाहिए। मेरे बेटे के जैसा आप पवित्र बनना, यही मेरा हर इंसान के लिए सोच है। अ, शुक्रिया पवित्र आत्मा, शुक्रिया यीशु मसीह, शुक्रिया स्वर्ग पिता, आमीन। अभी हम, अ, प्रार्थना करेंगे. स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से, आमीन. स्वर्ग पिता, मैं आपके प्यारे पुत्र यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ आपसे, जो यूट्यूब लाइव पर है उसको और उसका पूरा परिवार को, और जो लोग ये सुनते हैं प्रचार, उनको और उनका पूरा परिवार को आप कोविड बीमारी से बचा कर रख, कोविड बीमारी वो लोगों से दूर कर, और बीमारियां जो ये लोगों के घर में है, वो लोगों के जीवन में है, वो सब खत्म कर और इन, उनको एक चंगाई, अ, अ, जीवन ये लोगों को दे दे। और, अ, जो लोग नौकरी करते हैं उनका पगार बढ़ा, पोस्ट बढ़ा, जो लोग धंधा करते हैं उनका धंधा बढ़ा, अ, जो लोग नई नौकरी ढूंढते हैं उनको, अ, नया, अ, बड़ी कंपनी में, अ, म, बड़ा पगार का नौकरी दे दे। और जो लोगों को बैठा के रखा है कंपनियों ने कोविड, कोविड बीमारी की वजह से, उनका कंपनियां वापस से चालू कर कर, अ, उनको पगार बढ़ाकर, पोस्ट बढ़ाकर ये लोगों को नौकरी पर फिर से चढ़ा। और कोई भी समस्या है घर में, मुश्किलें हैं, लोगों के बीच, अ, का संबंध, संबंध अच्छा नहीं है, टूटा हुआ है, अ, नाराज़गी है, ये सब में से बाहर आने के लिए, अ, इनको आप मदद कर दे। और चंगाई जो सब हुआ है ये लोगों को ज़िंदगी में, ये सब चंगाई, अ, देखने के बाद ये लोगों को पवित्र होने को भी आप, अ, आपका मदद करे, अ, उनके ऊपर कृपा आपका रखे, अ, पवित्र आत्मा की मदद ये लोगों को दे।
और जो भी बुराई ये लोग लोगों की ज़िंदगी में है, ये लोग जो भी बुराई करते हैं, सब तरफ की बुराई ये लोगों के सामने, आंखों के सामने ला, आ, उनको दिखा दे, आ, और आ, ये जीवन बदलकर पवित्र होने को इनको मदद कर। आमीन।